दोस्तों, सवाल जवाब के इस एक और सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम आप ही में से कुछ एक व्यूअर्स के सवाल उठाते हैं और उन सवाल को डिस्कस करते हैं क्योंकि वो सबके लिए ज़रूरी होते हैं। तो आज भी हम एक ऐसा सवाल लेके आए हैं जो कि बहुत कॉमनली पूछा गया है कि सवाल है कि मोदी मंत्रिमंडल के बारे में बताइए कि वर्तमान में मोदी मंत्रिमंडल में कितने मंत्री हैं जिनके पास इंपॉर्टेंट विभाग हैं, उन सब का नाम हमें जानना है, उन सब के बारे में हमें जानना है। देखिए, जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 17 अप्रैल को, उससे बस एक दिन के बाद यानी कि 19 अप्रैल 2024 को लोकसभा के चुनाव का पहले चरण का मतदान शुरू होने वाला है। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप में से जितने भी वोटर्स हैं जो एलिजिबल हैं, जो वोट कर सकते हैं, जिनके पास वोटर आईडी कार्ड है, जिनका नाम वोटर लिस्ट के अंदर है, वो प्लीज़ जाके वोट करिए। देखिए, आपका जो वोट है वो आपकी आवाज़ है, आपकी पहचान है, आपका भविष्य है। राष्ट्र ने आपके कंधों पर एक बहुत ज़रूरी जिम्मेदारी सौंपी है कि आप अपना वोट अच्छी तरीके से दें, सोच समझ के दें, जिससे आपका और आपके आसपास के समाज का भविष्य अच्छा बन सके। तो मुझे उम्मीद है कि जितने भी लोग हमें सुन रहे हैं वो जाके इस बार वोट ज़रूर करेंगे और अपने भविष्य को अच्छा बनाएंगे। तो इसी के साथ ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, मोदी मंत्रिमंडल की शुरुआत हम लोग करते हैं प्रधानमंत्री के पद के साथ। आपको पता है इस वक्त भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जो कि भारत के चौदहवें प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं भारत के राष्ट्रपति की। तो आपको पता है कि द्रौपदी मुर्मू जी जो है वो भारत की राष्ट्रपति हैं। इन्होंने अपना कार्यकाल 25 जुलाई 2022 से शुरू किया था और ये भारत की 15वीं राष्ट्रपति हैं। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। इसके बाद आते हैं भारत के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी, जो कि भारत की 28वीं वित्त मंत्री हैं। इन्होंने अपना कार्यभार 31 मई 2019 से शुरू किया था और ये भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो इसलिए क्योंकि इससे पहले कोई महिला वित्त मंत्री ऐसी नहीं रही है जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया हो, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। इसके बाद बात आती है भारत के रक्षा मंत्री की। तो भारत के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। इनका कार्यकाल 1 जून 2019 को शुरू हुआ था। ठीक है, अब देखिए रक्षा हो गया, वित्त हो गया, तो बात आती है गृह मंत्रालय की। तो भारत के गृह मंत्री जो हैं वो अमित शाह हैं और इनका कार्यकाल भी 1 जून 2019 से शुरू हुआ था। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं भारत के विदेश मंत्रालय की। तो विदेश मंत्री बहुत फेमस है, आपको पता है, डॉक्टर एस जयशंकर। एस जयशंकर जो है 30 मई 2019 को इन्होंने अपना कार्यभार शुरू किया था, इन्होंने शपथ ली थी, उसके बाद कार्यकाल इनका शुरू हो गया था। तो ये इंपॉर्टेंट नाम हो जाते हैं, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, रक्षा मंत्री, वित्त मंत्री, गृह मंत्री और विदेश मंत्री। ये छह तो सबसे ऊपर हो जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं भारत के रेल मंत्री की, जिनके हाथ में रेलवे का परिवहन होता है, वो हैं अश्विनी वैष्णव जी, जो कि एक आईएएस अधिकारी भी रह चुके हैं। रेलवे का सारा कार्यभार इनके हाथ में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है। आपको पता होगा हाल ही में ओडिशा का जो एक्सीडेंट हुआ था, ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था, उस वक्त ये बहुत सुर्खियों में आए थे और इसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं भारत के जल शक्ति मंत्रालय की। ये बहुत इंपॉर्टेंट मंत्रालय है क्योंकि 2019 में ही ये मंत्रालय बनाया गया था और इस वक्त इनके वर्तमान मंत्री जो हैं वो गजेंद्र सिंह शेखावत जी हैं। देखिए, इसके नाम से पता चल रहा है कि ये जो मंत्रालय बनाया गया है ये जल रिसोर्सेज को सही करने के लिए बनाया गया है, पॉल्यूशन को घटाने के लिए किया गया है कि जिससे जल जो है अच्छा बन सके, लोगों को पीने को मिल सके, जल संसाधनों की सुरक्षा हो सके। ये सारे काम देखने के लिए ये मंत्रालय बनाया गया था। तो ये मंत्रालय याद रखना है आपको। इसके बाद आएगा क्वेश्चन कि राज्यसभा के स्पीकर कौन है। अब देखिए, घुमा के पूछा है, राज्यसभा के स्पीकर कौन होते हैं? अमूमन उपराष्ट्रपति होते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति अगर पद पे बैठा हुआ है तो उपराष्ट्रपति करेगा क्या? उपराष्ट्रपति राज्यसभा को संभालेगा। तो वो राज्यसभा के स्पीकर के रूप में सवाल पूछ सकता है कि वो कौन है वर्तमान में, तो आप कहेंगे जगदीप धनखड़, जो कि 2022 में उपराष्ट्रपति बनाए गए थे। ठीक है, इसके बाद आएगा सवाल कि भारत के शिक्षा मंत्री कौन हैं, तो आप लिखेंगे धर्मेंद्र प्रधान। काफ़ी ज़रूरी नाम है, इस चीज़ को आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बाद आते हैं स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री, वो कौन है, तो आप लिखेंगे मनसुख मांडविया। ठीक है, मनसुख मांडविया स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री है। लेकिन इसी से जुड़ा हुआ एक और मंत्रालय भी है, मतलब ऐसा ही है, जिसको आप महिला व बाल विकास मंत्रालय भी कहते हो। उसकी जो वर्तमान मंत्री हैं वो स्मृति ईरानी जी हैं, जो कि 31 मई 2019 से इस पद पर कार्यभार संभाल रही हैं। देखिए, महिला व बाल विकास मंत्रालय अलग है और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय अलग है। ठीक है, इसके बाद एक और इसी से जुड़ा हुआ आता है जिसको आप कहते हो ग्रामीण विकास मंत्री कौन है, तो ग्रामीण विकास मंत्री जो है वर्तमान में भारत के गिरिराज सिंह जी हैं। अब देखिए, यहाँ पे कन्फ्यूज़न होता है, कई बच्चे गलती से नरेंद्र सिंह तोमर लिखाते हैं क्योंकि इससे पहले नरेंद्र सिंह तोमर ही थे ग्रामीण विकास मंत्री, लेकिन ये चेंज हो चुके थे तो बच्चों को कन्फ्यूज़न बना रहता है। तो गिरिराज सिंह आपको लिखना है। ठीक है, इसके बाद भारत के पर्यावरण मंत्री कौन हैं, ये सब जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, आप देखोगे परिवार, बाल विकास जुड़े हुए हैं। तो पर्यावरण मंत्री कौन है इस वक्त भारत के, तो वो है भूपेंद्र यादव। ये नाम आपको याद रखना है। अब देखिए, परिवार की बात हो गई, ग्रामीण विकास मंत्री की बात हो गई, पर्यावरण मंत्री की बात हो गई, तो कृषि और किसान कल्याण मंत्री की भी बात हो गई क्योंकि ये भी इसी से जुड़ा हुआ है, तो वो हैं श्री नरेंद्र सिंह तोमर। अब यहाँ पे कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं करना है, ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह है और कृषि और किसान कल्याण मंत्री जो है वो नरेंद्र सिंह तोमर है। ठीक है, इसके बाद आता है सड़क परिवहन मंत्री। अब ये तो आपको पता ही होगा क्योंकि नितिन गडकरी जी जो हैं वो जगह-जगह इंटरव्यू देते रहते हैं, रैलियां करते रहते हैं, तो सड़क के नाम पे तो आपने इनको याद रख ही सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद भारत के सूचना व प्रसारण मंत्री आते हैं, वो कौन है, तो वो हैं अनुराग ठाकुर। तो ये आपका इंपॉर्टेंट मंत्रिमंडल हो जाता है जिसके अंदर सारे ज़रूरी मुद्दे आ जाते हैं। अब इसके बाद एक दो पोस्ट और बचती हैं जो कि मोदी मंत्रालय में नहीं है लेकिन याद रखने लायक है। जैसे कि पूछेगा कि भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है, यानी कि सीडीएस कौन है, तो आप लिखेंगे लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। आपको पता होगा कि इससे पहले एक ही सीडीएस थे जिनका नाम था लेफ्टिनेंट जनरल बिपिन रावत जी, जिनकी एक हेलीकॉप्टर हादसे में मृत्यु हो गई थी, आपको पता होगा। उनके बाद जो सीडीएस बने हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जी बने हैं।
इसके अलावा इसरो के अध्यक्ष, आपको पता है इसरो के नाम आपने कई बार सुना होगा, चंद्रयान से आपको पता होगा, तो वो कौन है? डॉक्टर एस सोमनाथ। इनसे पहले कौन थे? डॉक्टर के सिवन। ये फोटो आपने देखी होगी, इस फोटो में आपको प्रधानमंत्री जी के साथ डॉक्टर के सिवन सर नज़र भी आ रहे होंगे, ठीक है। इसके बाद आखिर में एक और पोस्ट है कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है भारत का, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र एनएसए। ये तो आपको पता ही होगा, अजीत डोभाल जी है एनएसए। तो इस तरीके से मोदी मंत्रालय के इम्पॉर्टेंट मंत्री हो जाते हैं और इसके अलावा कुछ एक इंपॉर्टेंट पोस्ट हो जाती हैं। आई होप आपको समझ में आई होंगी। अब इसके बाद लोकसभा के चुनाव होंगे, नया मंत्रिमंडल बनेगा, उसकी बात भी हम बहुत जल्दी ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही होगी। अगर इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.